तो अगर आप तैयारी कर रहे हैं HP secretariat clerk की, तो जी हाँ, आप बिल्कुल सही जगह आए हैं। तो आपका स्वागत करते हैं allcompetetiveexams के ऑफिशियल चैनल में। सो जैसा कि आपने थंबनेल में पढ़ लिया होगा कि आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं HP secretariat clerk की टेस्ट सीरीज, जिसमें हम डिस्कस करेंगे full mock test. अगर आपने अभी तक हमारा Mock test नहीं लगाया है तो सबसे पहले हमारा Telegram ग्रुप ज्वाइन कर ले, वहां पर मैंने इस Mock test की पीडीएफ शेयर की है और खुद को इवेल्युएट करें कि आप कहां पर स्टैंड करते हैं और आपको किस पार्ट में वर्क करने की जरूरत है। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह की वीडियोस लाते रहते हैं जो कि आपकी preparation के लिए काफ़ी यूजफुल रहती है। सो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। सो आज का सेशन स्टार्ट करने से पहले पेन और कॉपी लेके बैठ जाए और अपने आंसर को टिक करते रहे और वीडियो के लास्ट में अपना स्कोर जरूर शेयर करें कि आपने कितना स्कोर किया। सो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। तुम्हारा पहला क्वेश्चन है, हिप्पा की स्थापना कब हुई? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 1974। हिप्पा का पूरा नाम Himachal institute of public administration है। सो अगर आपसे पूछा जाए हिप्पा कहां पर लोकेटेड है तो आपका आंसर होगा फेयरलॉन्स मशोबरा में। ठीक है, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, धामी गोलीकांड की घटना कब हुई थी? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 1939। ठीक है, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी हिमाचल प्रदेश कितनी बार आए? तो इसका आंसर होगा option number D none of these. तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि इसका आंसर क्या होगा। ठीक है, तो अब आ गया है आपका हिंदी सेक्शन। तुम्हारा पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा मूल दीर्घ स्वर नहीं है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी ओ। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदी में ध्वनियां कितने प्रकार की होती है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए दो प्रकार की। ठीक है, आई होप आप अपने आंसर टिक कर रहे होगे। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मात्रा के आधार पर स्वर कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी तीन प्रकार के। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक से अधिक वर्णों के मेल को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी व्यंजन। ओके, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीलांबर शब्द में कौन सा समास है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी कर्मधारय। नीला है जो अंबर, अर्थात यह किसी चीज की विशेषता बता रहा है। नीला है जो अंबर, यानी ये अंबर की विशेषता बता रहा है, इसलिए इसमें समास होगा कर्मधारय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्याकरण की दृष्टि से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? तो विशेषण कौन से शब्द होते हैं जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, उन्हें हम कहते हैं विशेषण। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी भय। ओके, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोक किस रस का स्थायी भाव है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी करुण रस। ठीक है, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुरूप का विलोम शब्द क्या है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी प्रतिरूप। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनिवार्य का विलोम शब्द क्या है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी ऐच्छिक। ठीक है, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी विधुर। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीपर पात सरिस मंडोला इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी उपमा अलंकार। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधिकारी में कौन सा उपसर्ग लगा है? तो उपसर्ग वे शब्द होते हैं जो किसी शब्द के शुरुआत में लगकर उसका अर्थ बदल देते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी अधि। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुरूप का विलोम शब्द क्या है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी प्रतिरूप। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शब्द में नी प्रत्यय नहीं लगा है? तो प्रत्यय वे शब्द होते हैं जो किसी शब्द के अंत में लगकर उसका अर्थ बदल देते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी नौकरानी, क्योंकि नौकरानी में आपका प्रत्यय आनी लगा है। तो प्रत्यय जब भी आपको फाइंड आउट करना हो तो सबसे पहले आप मूल शब्द को देखेंगे। जैसे शेरनी में शेर मूल शब्द है और नीस में एक उपसर्ग लगा है। मोरनी में मोर मूल शब्द है और नीस में प्रत्यय लगा है। नौकरानी में आपका नौकर मूल शब्द है और इसमें आनी आपका प्रत्यय लगा है। तो क्वेश्चन में आपसे पूछा है नी प्रत्यय किसमें नहीं लगा है, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी नौकरानी। ठीक है, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस शब्द में वर्तनी अशुद्ध है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी अनादिक। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो इसमें भी आपको शुद्ध वर्तनी बतानी है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी कुमुदनी। तो आपको इसे इस तरह याद रखना है कि सारी मात्राएं छोटे उ और छोटी ई की लगेगी। ठीक है, तो अब आता है हमारा जनरल नॉलेज का सेक्शन। तुम्हारा पहला क्वेश्चन है, भारत की खोज किसने की? इसका आंसर होगा option number A, Vasco da Gama. तो इन्होंने कब की थी? तो इन्होंने ये खोज सन चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में की थी। भारत की मानक समय रेखा कौन सी है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, बयासी पॉइंट पांच डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा। ओके, क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत किस वर्ष में हुई? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 1961। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो इसका आंसर होगा option number A, Vinoba Bhave. Okay, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वांग किस राज्य का प्रसिद्ध लोक नृत्य कला है? तो इसका आंसर होगा option number B, Haryana. Okay, तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में वर्तमान में कुल कितने उच्च न्यायालय है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, 25। ओके, है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका फैसला कौन करता है? इसका आंसर होगा option number A, Lok Sabha speaker. ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंबाकू पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? तो इसका आंसर होगा option number D, Bhutan. Okay, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस प्रत्येक वर्ष किस दिन मनाया जाता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 25 जनवरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का संवैधानिक मुखिया कौन होता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, राष्ट्रपति। ओके, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों के नमक कानून के विरुद्ध महात्मा गांधी ने कौन सा आंदोलन शुरू किया था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सविनय अवज्ञा आंदोलन, और ये सन 1930 में स्टार्ट किया गया था। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जिप्सम का सर्वाधिक उत्पादन निम्न में से किस राज्य में होता है? इसका आंसर होगा option number D, Rajasthan. Okay, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपना पहला कारखाना कहाँ खोला था? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, सूरत। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुली शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, हॉकी। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय एथलीट को उड़न परी के नाम से पुकारा जाता है?
इसका आंसर होगा option number C PT Usha. Okay, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस शहर को झीलों की नगरी कहते हैं? इसका आंसर होगा option number B Udaipur. Okay, next question है, आर्य समाज की स्थापना कब की गई थी? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 1875 और आर्य समाज की स्थापना दयानंद सरस्वती ने की थी। ओके, तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेदों में सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो इसका आंसर होगा option number A Rigveda. Okay, next question है, भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर होगा option number B New Delhi. Okay, next question है, 1928 के बारदौली आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? इसका आंसर होगा option number C Sardar Vallabh Bhai Patel. आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी? तो आपका आंसर होगा बारडोली की महिलाओं ने। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने खालसा पंथ की स्थापना की थी? तो इसका आंसर होगा option number A Guru Gobind Singh. Okay, next question है, भारत की पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन थी? इसका आंसर होगा option number D Kiran Bedi. Okay, next question है, कथक किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी उत्तर प्रदेश। आपसे पूछा जाए कि कथकली कहाँ का शास्त्रीय नृत्य है, तो आपका आंसर होगा केरला। ओके, तो आपको इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाइना मैन शब्द का प्रयोग किस खेल में होता है? तो इसका आंसर होगा option number A cricket. Okay, next question है, ऑस्कर पुरस्कार का संबंध किस क्षेत्र से है? तो इसका आंसर होगा option number B cinema. Okay, तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कमेंट एंड शेयर जरूर करें। अब हम डिस्कस करेंगे साइंस का पार्ट। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, सोडा वाटर में नींबू का रस डालते हैं तो बुलबुले निकलने लगते हैं क्योंकि इसमें होता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए क्षार। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कटे हुए सेब का रंग कुछ देर बाद भूरा हो जाता है क्योंकि वह वायु से क्रिया करके बना लेता है। तो इसका आंसर होगा option number A iron oxide. Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूने में पानी मिलाने पर कौन सी गैस निकलती है? इसका आंसर होगा option number B, carbon dioxide. Okay, next question है, हरी मेहंदी में निम्न में से कौन सा पदार्थ पाया जाता है जिसके कारण वह लाल हो जाती है? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, लहसुन। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑक्सीकरण अभिक्रिया में क्या होता है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ऑक्सीजन का जुड़ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षार लाल लिटमस को डैश करता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, नीला। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से विलुप्त जंतु प्रजाति है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, डोडो पक्षी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कायिक जनन पाया जाता है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, आलू में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर और मादा युग्मक के संयोजन को कहते हैं। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, निषेचन। ओके, तुम्हारा साइंस का लास्ट क्वेश्चन है, विद्युत प्रतिरोध का मात्रक क्या है? तो इसका आंसर होगा option number A, ohm metre. तो अब आता है हमारा रीजनिंग का पार्ट। तो अब हम रीजनिंग के कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, जहाज जैसे कप्तान से संबंधित है वैसे अखबार किससे संबंधित है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, संपादक। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि किसी माह की दसवीं तिथि तीन दिन पहले पड़ती है तो दूसरी तिथि किस दिन पड़ेगी? तो आप इसको वीडियो को पॉज करके सॉल्व कर ले। तो 87 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, बुधवार। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए बी सी डी और ई पांच नदियां हैं। ए बी से छोटी है मगर ई से लंबी है, सी सबसे लंबी है, डी बी से बहुत छोटी है और ए से कुछ लंबी है। तो सबसे छोटी नदी कौन सी है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ई। ठीक है, ई नदी सबसे छोटी नदी है। तो आप इस क्वेश्चन को भी वीडियो को पॉज करके सॉल्व कर ले। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा युग्म ज्ञात कीजिए जो निम्न युग्म के सदृश संबंध को नहीं दर्शाता। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, दर्शन भाषा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक शब्द में प्रत्येक अक्षर का केवल एक बार प्रयोग करते हुए अक्षर यू टी बी से कितने अर्थपूर्ण शब्द बन सकते हैं? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी दो। कौन से कौन से शब्द बनेंगे? तो इससे बनेगा आपका बट और टब। ठीक है, तो अब आता है आपका करंट अफेयर का सेक्शन। तो अब करंट अफेयर के सेक्शन के क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तुम्हारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में सत्ताईस जुलाई 2022 को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी एट्टी फोरवा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन भारतीय मूल के व्यक्ति विश्व बैंक के नए प्रमुख अर्थशास्त्री बने हैं? तो इसका आंसर होगा option number A Indermit Gill. Next question है, प्रतिवर्ष विश्व हेपेटाइटिस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए 28 जुलाई को। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में दिल्ली के नए पुलिस कमिश्नर नियुक्त किए गए हैं? तो इसका आंसर होगा option number A Sanjay Arora. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सेमीकंडक्टर नीति शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो इसका आंसर होगा option number B Gujarat. Okay, आता है आपका कंप्यूटर का सेक्शन। तुम्हारा पहला क्वेश्चन है, सबसे पहला कंप्यूटर का नाम क्या था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी एनिएक। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, आधुनिक कंप्यूटर की खोज सर्वप्रथम कब हुई? तो इसका आंसर होगा option number C 1946। Okay, next question है, रो और कॉलम के इंटरसेक्शन को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर होगा option number A cell. Okay, next question है, निम्न में से कौन सा स्प्रेडशीट से संबंधित नहीं है? इसका राइट आंसर होगा option number D virus detection. Okay, तो आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, स्टोरेज डिवाइस के मेन फोल्डर को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर होगा option number A root directory. Okay, तो ये था दोस्तों आज का हमारा Mock test. आई होप आपको ये Mock test पसंद आया होगा। अपना स्कोर जरूर शेयर करें कि आपने इस Mock test में कितना स्कोर किया। सो, अगर आपको Mock test अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर करना ना भूले। और साथ ही साथ अगर आपको इसी तरह के Mock test और चाहिए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। सो, आज के लिए दोस्तों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।